तो चलिए हम शुरू करते हैं सबसे पहले आपको क्या करना है इस तरीके सिसाड़ी इसमें से हमें स्ट्रिप्स कटिंग करने है लंबाई में तो इसमें से एप्रॉक्सिमेट एंच की में स्ट्रिप कटिंग करूँगी तो 2 इंच पर पहले में यहां प commitment कम करनाती हूँ यह मैं कटका निशान लगा लिया और इसे पूरा एंड तक पूरी लंबाई में हम इसमें से स्ट्रिप्स निगा लिया यह मैं एंड तक आगी एंड में यह आपको पूरा कट नहीं करना है यहां से अप्रॉक्सिमिट वांप में छोडने के बार इसी को हम कॉंटिन्यू करेंगे आगे यहां से मैंने पूरा कट नहीं किया यहां से दुबारा से टू इंच पे निशान लगा लिजिए और यहां से इसे कट कर लिजिए लंबाई में इस तरीके से तो यह कॉंटिन्यूम बन जाएगा हमारे जाएगा यहां पे आगी यहां पूरा एंड तक नहीं काटना है थोड़ा सा छोडने के बाद फिर इसी गुमा लिजिए इस तरीके से यहां से फिर टू इंच लेके इसे कट कर लिजिए पूरा लंबा लिजिए और यह जो इस तरीके से हमारे पास आगे अब यहां से एक तरप से स्टार्टिंग से हम इसका गोला बनाएंगे और पूरी साड़ी में से इसी तरीके से कट करके इस तरीके से इसका गोला सा बना लिजिए इस तरीके से कट करते रही है और इसका पूरा गोला बना लिया तो इसी गोले से हम अपना मैट बनाएंगे तो चलिए बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले क्या करना है इस मैट को बनाने के लिए में एक फ्रेम बनाना पड़ेगा उसके लिए आपके घर में कोई पुरानी टेबल पढ़ी हो वुड़न बोड पढ़ा हो कोई वुड़न चेयर हो आप इसमें पुरानी यूज कर सकते हैं तो चली मैं आपको बताती हूं कि पुरानी टेबल है कोई भी पुराना बोड पढ़ा है वुड़न बोड आप वो यूज कर सकते हैं और उसमें इस तरीके से स्क्वेयर में ये रेक्टेंगल में जिस शेप में भी आप बनाना चाहें की लिए लगा सकते हैं तो मैंने इस पे निशान लगा है मैं आपको बत ये दोनों में जो आप निशान लगाएंगे वो बराबर होने चाहें यहां कम और वहाँ जादा नहीं हो सकते हैं यहां कम और यहां जादा हो सकते हैं बस पैरलर वाली साइड में आपके निशान बराबर होने चाहें तो यह मैंने किस तरीके से लगाएं दिखिए यहां से मैंने पहले 1.5 inch का distance छोड़ा है 1.5 inch का distance छोड़ने के बाद 3 by 4 inch के distance पर मैंने ये निशान लगाए है यहां से लेके यहां 3 by 4 inch होता है 1 inch से 1 और 2 lines कम 3 by 4 inch 1 inch से थोड़ा सा कम तो यहां पर पूरे निशान लगा लिए इस तरफ इस तरफ और इस तरफ लगा एंही इस तरफ करता है जो रही इसे तरफ लगए अब Kore भी आपको क्या करना है जो निशान लगाएं इस एन निशान के ओपरा में कीले लगा हैं तो इसे कीले लगा के इसे रडी कर लिए जो निशान लगाते हैं उन निशानों पे इस तरीके से कीले लगानी है यहां से लेके यहां से लेके यहां तर पूरी तो इस तरीके से मेरा फ्रेम रेडी हो गया है तो चलिए अब हम अपना मैट बनाना शुरू करते हैं सिंपल मैंने इसमें नौट लगा लिए अब हमें इसके कील के इस तरीके से बाले यहां से दूसरी कील में घुमा लिया यहां से मैंने कील में लगाया यहां से घुमा लिया इस वाली कील से बूसरी कील में घुमा लिया इससे इसमें घुमा लिया यहां से फिर टर्न ले लिया यहां से फिर टर्न ले लिया अाम कील में भाले उहां से में सी फिरके रट ले तर्न ऊहां से डाले है कियां आत ओर कुमा भीऊ जान हूम कील में ज्या आत दो जर्रन दुमा तत दिन दे खिया 01ied not तन रिया तो यहां से हमें इसे टॉन ले लेना है यहां कॉर्णर में मैंने एक एक कील लगा लिए ताकि हमारा कॉर्ण लेने में इसी हो यहां से मैंने टॉन ले लिया और सेम वैसे ही दुबारा से यहां से पिल्टा में ले लेंगे हम टॉन लेने के बाद वापिस इसी कील से हम इसे दुबारा से लपी देंगे हैं यहां से यहां से टॉन ले लिया फिर यहां से यहां से टॉन ले लिया बस इसी तरीके से पहले ऐसे जब यहां यहां तक कंप्लीट हो जाएगा फिर हम इसे पेट आगे हैं इस तरीके से यहां से लेके यहां तक उसके बाद फिर ऐसे फिर ऐसे और यह जितना भी हमारा इसे सारा लपेट लेशे यह देखें यहां पने इसे यहां Tetam tis competitिया यहां पर यहां पे साड़ी खतम उगए तो यहां पर खील हो ऐसे आपा मैँने इसे यह ताइए कर दिए तो जहां पे हम यहां पर केका हम टेशाने यहां पर पर जाए फिर आसे यहां तो complete करेंगे तो knot कैसे लगाने देखिए विण किसे कोई भी आपके पास NO sweater फिलने वले जो इस तरी के से डाला हुआ है इससे हम it sein력ärt करway he국ें करेंगे एफ इससे सेंट्र पुरा complete करेंगे तो मिछा स्वाइब करते हैं देखिए यहां से शुरू करेंगे फर्स्ट मैं यहां से शुरू करते हूं देखिए मैं राम राम से करूंगी ताकि आपको क्लियर होके मैं नॉट कैसे लगा रहे हैं अब हमें करना क्या है यह वली कील और यह वली यह साइट पर कर दिया यह देखिए इस तरीके से हमने ऐसे लपेटा था और हमने ऐसे लपेटा था तो ऐसे और ऐसे लपेटने में हमारे पास इस तरीके से ये क्रॉस आ गया तो ये हमारे पास सारे क्रॉसिस बने हुए तो ये जो क्रॉस बना है हमें इसे क्रॉस में इसे टाय करना है ताकि हमारा खुले नहीं और हमारा मैट बने क्रॉस में कैसे टाय करना है एक बार ऐसे ऐसे टाय करना है और एक बार ऐसे ऐसे टाय करना है क्रॉस में वान और टू यह हमारा ऐसे लपेटा हुआ है और ऐसे लपेटा हुआ है तो यहाँ से मैंने इससे निकाला देखिए एक यहां पे आया हो है यहां पे लिए यहां कील्ड से देख लीजी आप इससे इस तरीके से करते हूए कि यहुथ हुखuben अवि इसके बाद इसे मैंने इसके बीश में निकाला मैं अराम से कर रही हूँ ताकि आपको पूरा प्रापर विजिबल हो यह मैंने इसे नॉट कर दिया इस तरीके से अब ऐसे नॉट हो गया अब मुझे इसे ऐसे नॉट करना है तो मैं इसे इसके बीच में से निकाल लूँगी ऐसे दागे को मैंने ऐसे रखा हु है और इस तरीके से यहसे pande कम नॉट कर दिया अब नॉट करने के बार क्या करना है नेक्स्ट की लिच में जाएंगे तो यहां से मैं देख लूँगा इसमें बाप और वक्त में इस तरीके से यह आ गए मेरे तो एक बार ऐसे और एक बार ऐसे अब यहां से मैं यह ले लूँगी जितना भी है मेरा इसे इसके बीश में से निकाला यह मैंने इसे knot कर दिया उसके बाद मुझे ऐसे knot करना है तो अब मैं इसे यहां से ले लूँगे इस तरीके से और इसके बीश में से निकाल दिया cross में तो यह मेरा knot हो गया first knot लग गई, second knot लग गई उसके बाद सेम इसी तरीके से third knot लगानी है यह देखिए मैंने पकड़ लिया, वाप और वेफ्ट वाला इसके बीश में से निकाला यह मैंने इसे knot कर लिया ऐसे knot कर लिया, ऐसे cross में knot कर लिया यह इसके बीश में से निकाला धागा यह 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 मैंने इसे knot कर लिया तो बस इसी तरीके से यहां से मैंने शुरू किया है यह पूरी रो कंप्लीट करते वे पूरी रो को कंप्लीट करते वे आपको यहीं पे आना है फिर हम यह सेकंड वली यहां से रो शुरू करें यहां से मैंने शुरू किया था और कंप्लीट करते करते यह वली रो कंप्लीट कर लें अब हम इसे turn कर लेंगे और यहां से लेके यहां तक complete करेंगे अब हम इसे turn कर लेंगे और यह वली row complete करेंगे means हमने यहां से शुरू किया था और यह पूरा square में हमें से complete करना है यहां से लेके करते करते मैंने इसे यहां तक not लगा के complete कर लिए अब इसे यहां को टर्न कर लूँगी मैं फिर यहां से यहां और वापिस में यही पर आ जाओंगी तो मैं इसे टर्न कर लेती हूं जैसे नौट हमने यहां लगाई है अब हम इस रो में नौट लगा लेंगे पूरे में complete लिए नौट लगाने का में तट से में से ही है जैसे मैंने पहले आपको बताया था करना ह में अलगाई है यहां से है अप पूरे इस रोओ को complete करना है यहां तक फिर यहां से फिर टरॉन ले लेना है फिर यहां से लेकर यहां तक पुहंच जाए यह पूरा इस ट्रो को कमप्लीट कर दिया। यहां से मैंने बनाना शुरू किया था पूरा इससे बनाते वें यहां से बनाते वें वापस में यहीं पे आप गई हऀ qualité आप पूरा यहां पर इस ही तरी के संटर तक आजाएंगे तो और यहीं से मैं टर्न ले लूँगी और यहां से निकाला उसकेबड़ नॉट करने का मैंने का मैं ब्लकूर सेम् है जैसे दिन आपको चाहूं में बताया यह देख के अखिते हैं अब झाले थी तरीके करते हैं तो में यहीं पर फिर थर्टरा इसे न टंपके करली है। पर इस तरीके से रही पर इख मकthen के ट 얼굴에 है क्पलिव पर रहे के ट्लाजरी तो उसे मैंने इसे पुरा टाइ कर दिया, तो यह हमारा सारा टाइ हो गया है, बस अब हमें क्या करना है, अब इसे यहां से कट करके फ्रेम में से अलग कर लिया, तो इसे बस आपको साइडों से कट करना है, इस तरीके से साइडों से कट करके पूरा इसे फ्रेम में से अलग क कर दिया तो यह में कर दिया तो इस तरीक के से मेशी और हिसे मशीम वॉष भी कर सकते हैं कि इसका डिजाइन मनता है तरीके से Гाल इसे विल्कु रेडियो के हैं